हेलो सुटेन ये उसमें आप लोग का स्वागत है और आज की रेक्नियों शुरू करते हैं उससे पहले में माफिए चाहता हूँ क्योंकि आज रेक्नियों शायद से लेट आये होगी क्योंकि मैं अपने लेप्टॉप के को अप्ग्रेड करने के लिए गया तो कल इस पर वीडियो बनाऊँगा तो कल दरूर से देख लेना लेप्टॉप मतलब मेरे लेप्टॉप नीचे लागा यह मॉनिटर उसमें करके रखाऊ तो कंफ्यूज मत होना और आज मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ कि अगर आ क्योंसे ब्रैंड का फॉन प्रिफर करते हैं अगर पसंद आती हूं तो लाइक करते हैं बहुत इंपोर्डन टेक्निस हैं तो फड़ावट से आज की लेटन जो शुरू करते हैं अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिज सबसे अच्छा आइपड प्रो लगा है आप सोच रहे हैं टेक्न रूइस तो एपल की खिलाफ बोलता है लेकिन हां मुझे आइपड प्रो वैसे काफी का सही लगा है काफी प्रीमिय में फीचर्स वैसे आपको काफी अच्छे मिलते हैं और इंडियन प्राइसिंग वैसे जो वो सामने आ चुकी है तो मुझे अच्छा इसलिए लगा क्योंकि US प्राइसिंग के इसाफ से मुझे अच्छा लगा इंडिया में आपको काफी हाइप प्राइस देखने को मिलते हैं अब यहापर शिरवात करते हैं आइपड प्रो से तो आपको इस बार काफी इंप्र उसन से स्टार्ट होती है 64 वाली की आप देख लो प्राइस कितना है यही बात मुझे अपल की नहीं पसना आती है एक टेराबाट अपको जो आइपेड मिलेगा इस बार जो बहुत ही बड़ी बात है जो डिस्प्ले को बैजल से इस बार आपको बहुत ही कम देखने को मिलत और 3D Face ID इस बार आपको जो वह देखने को मिलेगा आपको Animoji, Memoji अगरे का फीचर मिलता है जो Apple की जिस बार जो Pen मिलेगी इसको भी उन्होंने इंप्रूफ कर दिया है Magnetic feature डाल दिया, iPad में touch करते हैं आप उसको लगा सकते है और on the go वो चार्ज भी हो जाएगा iPad Pro इस बार आपको USB Type-C port के साथ में मिलता है, मतलब बहुत इच्छी बात है और Reverse Charging का भी फीचर है आप दूसरे डिवाइस को भी जो वो चार्ज कर सकते है आपको इसके अंदर A12X की latest chip मिलती है, इसमें 7 कुरवाल आपको additional GPU भी देखने को मिलता है अगर आप उसको A11X से compare करते है, तो दो गुना आपको ज़्यादा performance पे इंपर्मेंट देखने को मिलती है 12 मेंग बसल का rear camera 4K 60fps पर आप video record कर सकते हैं वैसे features तो इतने सारे कमाल के मैं क्या पता हो, full version Photoshop भी आपको मिलता है 10 गंटे के आपको इसमें battery life भी देखने को मिलती है, बगएरा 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 मतलब काफी अच्छा आपको इस बार जो देखने को मिल जाता है T2 security chip मिलती है, Apple की fingerprint scanner लगा हुआ है, keypad के अंदर touch करती है, unlock हो जाएगा और इसमें आपको 8GB की RAM मिलती है, 16GB की और 1.5TB का आपको storage मिलता है तो इंडिया में सिफ आपको 180GB तक की SSD देखने को मिलेगी, उसके ओपर नहीं मिलेगा Mac Mini आपको जो देखने को मिलता है, वो यहाँ पर 64GB तक की आपको उसमें RAM मिलेगी इंडिया में जो price टार्ट होगी, वो 75,000 से होगी और US में price जो थी, वो 58,000 लुपीस की तो यह सारे चीज़े Apple हम आपको अनौंस किया है, लेकिन Indian market के लिए price उनने काफी high रखा है देखते हैं यहाँ पर इंडिया में कितना जल्दी launch होता है, कितने लोग interest इसमें लगाते हैं, यह तो मैं आगे ही पता चलेगा यहाँ तक कि इतना फुरा मौक किया, कि अगर आप YouTube के कुछ वीडियोज ओपन करते हैं, तो वहाँ पर भी advertisement उन्हों ने डाल दिये, कि जहाँ पर वो लोग Xiaomi के Poco F1 को 60 से compare करके इसको mock कर रहें, इतना ही नहीं, बलके जो OnePlus 60 का event था, इंडिया के अंदर official price जब launch हुई थी, बाहर वहाँ पर लोगों को calculator free में बाट रहे थे, और उनको यह बोल रहे थे कि calculate कर लो, और देख लो कि हमारी price पर 60 की price में कितना difference है, और features हमारे में आपको इत आप लोगो मिलता है 6528, 6GB कि आपको दोनों में देखने को रहे आखको 4000 ऐमिच की we一下, एफ उन में तो वहाँ प Moioda automatic method ऐख चेक मिलता है, और रहाँ पर 845 मिलता है, तो वहाँ वहाँ पर वह आप लोगो 845 वाला processor मिलता है, price difference है कि एक आप देखे हैं 17,000 price difference है, इसली심We तो लोग यहाँ पर calculator फिरी में बाट रहते हैं कि आप calculate करके खुद देख लिजिए तो यह चीज़ यहाँ पर शाओमी ने कर दिया है Poco F1 ने कर दिया है जो उनका सब ब्रेंड है अब देखते हैं कि आगे OnePlus इसका कैसा reply करता है यह तो आगे ही पता चलेगा तो यहाँ पर इंडिया के दर हम सभी लोगा पता है कि जो पॉन वेबसाइट से वो बैंड हो चुकी है और आप लोगो 827 पॉन वेबसाइट इंडिया में अब जो नहीं देखने को मिलेगी जो आप पहले बहुत देखते थे अब वो सारी चीज़ें इंडिया में नहीं होग तो जियो भी यहाँ पर बैंड कर दिया था तो साथ पर अभी एटल और वोड़ाफोन की तरफ से आपको कोई भी पॉन वेबसाइट डेखने को नहीं मिलेगी वैसे तो उन लोग की सरवर अलग होगी जहाँ पर वो लोग बैटकी देखते होएंगे खैर वालग बात है ले यहाँ पर रियल्मी की तरफ से बहुत ही इंटरेस्टिंग ख़बर आ डियो और अगर आपको रियल्मी 2, रियल्मी 2 प्रो वगरा परचेस करना रहता है तो आप जाते हैं एमजान और फ्लिपकार्ट पर लेकिन अब यहाँ पर रियल्मी ने अनौन्स कर दिया कि वो अपन अगर आपको रियल्मी की डिवाइस परचेस करना है तो आप इनकी ऑफिशल ऑनलाइन स्टोर पर जाके परचेस कर सकते हैं तो अपर सैमसंग के तरफ से बहुत ही अच्छे ख़बर आ रही और काफी इंट्रिस्टिंग ख़बर आ रही है इंडिया के अंदर और सैमसंग न जिसके द्वारा वो यहां पर क्या करेगी सॉइल न्यूट्रिंस मॉइस्टिस को की इनफोर्मेशन को डेवलप करने के लिए फार्मर्स को यहां पर हेल्प करेगे जिनसे वो लोगों को बहुत स्याधा हेल्प लेगी सैमसंग के इन 5G सैंसर्स डिवाइस वगरा से तो इस अवेशन को अप्र मत जर्मर्ट जो होते जो फार्मिंग होते ही इंडिया का कोरन इसको में सोचना चलेगा और तिवर की स्डेघ अपको अगले साल जो देखने को मिलेगा इसके यहां पे स्पेक्सijo सामने आचुका है और बताहstory संग्ए आपको 93.4 पर편 screen to body ratio देखने को मिलेगा with under display fingerprint scanner अगर आपको बता तो Mi Mix 3 आपको 93.4% screen to body ratio के साथ में देखने को मिला था प्लस अभी इसमें आपको Samsung का जो S10 आएगा आपको 4000 mh की बैटरी देखने को मिलेगी तो मुझे यह सा लगता है कि जो higher variant होगा जाना वो शायद से in specs के साथ में आपको देखने को मिल सकता है आप देखते हैं कि Samsung का यह phone क्या खास लेका आता है इतने leaks और rumors आयते हैं कि इसमें 12 GB तक कि आपको RAM मिलेगी मैं वेट कर रहा हूँ आप भी वेट करें मैं जानता हूँ और भी information आएगी मैं आपको ज़रूस इसके बारे में बताता रहूँगा तो अब ग्लोबल कार्ट पेमेंट्स कंपनी Mastercard, Visa और American Express बताया दर है कि इंडिया के अंदर Central Bank ने उनको एप्रिल के महीने में order दिया था कि जो भी transaction होता है हमें इंडियन्स का इन कार्ट के दुआरा तो उसके जो भी data आप store करते थे अभी आपको उसको locally इंडिया के अंदर store करना पड़ेगा आप उसको global platform पे distribute नहीं कर सकते जी हाँ ऐसी बात हुई थी तो Mastercard ने इसको accept कर दिया है और Mastercard के जो भी data होगी जो transaction आप करते हैं वो locally इंडिया के अंदर store किया जाएगा ऐसा Mastercard ने आज से करना शुरू कर दिया है और Visa और American Express भी यहाँ पे काम पे लग चुके तो अच्छी बात है कि जो भी data होगा जो भी transfer हम करते हैं वो सारी data आपको locally अभी store मिलेगी उसको global platform पे बिलकुल भी distribute यहाँ पे नहीं किया जाएगा तो अब हुआवे की तरफ से cover audio और हुआवे यहाँ पे बताया जा रहे है कि इंडिया के अंदर आने वाले समय के अंदर वो अपने कुछ नए tablets लिके आएगा और साथ में नए pieces भी लिके आएगा अगर आपको बता तो Huawei second largest company बन जाती है smartphone maker के अंदर पुरे world के अंदर तो इसके लिए Huawei के लिए कोई चोटी बात नहीं है और इंडिया मार्केट उन्होंने का कि हमारे लिए बहुत ही की मार्केट है उन्होंने का कि इंडिया में हम बहुत जादा profit करेंगे इसलिए यह सब चीज़ सोच के उन्होंने नीट की हिसाब से यह चीज़ यहाँ पर सामने रखी है अब देखते हैं कि Huawei अपने PCs, Tablets कितना जल्दी इंडिया में बनाता और बेचता है यह तो में आगे ही पता चलेगा तो यहाँ पर इंडिया के अंदर smartphone shipment बताया जारे के जो वो गिर रही है अगर आप Q3 2018 के यहाँ पर वेल्यू देखते है तो 40.4 million units smartphone shipped हो थे अगर आप 2017 से compare करते हैं तो previously 40.8 million smartphones shipped हो थे और मुझे नहीं पता कि ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि अभी तो इतने सारे technology है इतने सारी चीज़े आ रही है तो companies लाते जा रही है फिर भी लेकिन इन में भी सबसे अगर सबसे पहले देखेंगे तो 12 million smartphones तो आपको Xiaomi की देखने को मिल जाते है वहाँ पर 29.8% का आपको जो वो शेर मिलता है Xiaomi का उसके बाद सेकंड पर आता है 23% Samsung फिर Vivo, Oppo और last में Micromax तो अच्छी बात है कि Micromax ने लिस्ट में टॉप कर दिया है क्योंकि पचास लग स्मार्टफोन भी उसने बाटा था तो यह चाज़ यहां पर सामने आ चुकी अब देखते कि Q4 में यहां पर क्या होता है यह तो हमें आगे ही पता चलेगा क्या आपको हमें बता है कि Google क पर कता है मुद्ध करता आपको आज की डिउस पसंद आगी अगर आपको पसंद आए तो अब जरूसे इस वीडियो को लाइक करिए मैं से आप लोग के लिए डेली डिगनों साथ रहूंगा आप लोग को ऐसे ही अप्डेट करता रहूंगा मिलते हैं आफ सब लिड़ों मे कि अब बटिको साथ तुलिए वेग डे देख देया आपको ग्रेते हैं अब आख लेग की डेख लिए एक लिए वाल में अब डीगनों करता रहूंग है नापको बड़ों में देख लेख वाल एक लिए किसित ऌके लिए पूंडर की अटलिए जर साओंग प्रेटिए आए